बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं हूँ biyamalik. तो welcome to welcome viewers to my channal. आपके सामने एक मज़े सी शेक्स पड़ी हुई है, इसे टेस्ट करने का टाइम आ चुका है, तो इसे टेस्ट करते हैं और आपको मैं बताती हूँ कि ये कैसी बनी है।
हम्म, yummy.
तो ये अगर रेसिपी आप मुझसे लर्न करना चाहते हैं, आपने क्या करना है, इस वीडियो को देखना है कि एंड तक। तो चलते हैं इस प्यारी सी मज़ेदार सी शेक की रेसिपी की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम my YouTube family. उम्मीद है आप सब ठीक होंगे, मज़े में होंगे और अपने अपने घरों में खुश और आबाद होंगे। और मुझे इस बात का भी यकीन है कि आप सबको मेरी रेसिपीज़ पसंद आ रही होंगी, आप उसे इंजॉय भी कर रहे होंगे और ट्राई भी कर रहे होंगे। आपके इस ढेर सारे प्यार का दिल से बहुत शुक्रिया। Thank you so much for your love and support. तो welcome back to my YouTube channel. मैं हूं biyamalik और आज मैं आपके लेके आ गई हूँ एक एक्साइटेड सी मज़ेदार सी रेसिपी। जैसे कि आप देख ही सकते हैं आज बनाना है, तो मैं आज बनाना शेक बना रही हूँ। इसके अंदर बहुत से विटामिन मौजूद होते हैं। गर्मियों में इस शेक को पीना बेस्ट है, because हमें पता ही है कि बनानास जो होते हैं उनकी तासीर ठंडी होती है। और अगर आप चाहते हैं कि आपकी बॉडी जो है कूल डूल रहे और आप फ्रेश फ्रेश रहें गर्मी के अंदर भी, तो आप ये शेक नाश्ते में ज़रूर इसको बनाएं और ब्रेकफास्ट में इसे पिएं, क्योंकि सुबह सुबह जब हम ये शेक पी लेते हैं तो सारा दिन दिन हम फ्रेश फ्रेश ही रहते हैं। तो गाइस, सबसे पहले जो लोग मेरे चैनल पर न्यू हैं उनसे मेरी रिक्वेस्ट है, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अगर वीडियो पसंद आती है तो उसे थम्स अप भी दें, लाइक भी दें और अपने फ्रेंड्स और फैमिली सर्कल में इसे शेयर भी करें, ताकि चैनल जो है थोड़ा ग्रो कर सके और मैं आपके साथ ऐसे ही अपनी रेसिपीज़ जो है वो शेयर करती रहूँ। तो जो लोग पहले से मौजूद हैं उनसे भी यही रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब बटन को अभी अभी इसे प्रेस करें, बेल आइकन को प्रेस करें, ताकि सबसे पहले आप। तो गाइस मैं भूल ही गई कुछ, लेकिन मैं भूलती भूलती नहीं हूँ, मुझे सब बातें याद रहती हैं। तो फिर देर नहीं करते गाइस, चलते हैं आज की मज़ेदार सी रेसिपी की तरफ, जिसका नाम है banana milkshake. की तरह सबसे पहले मैं आपको ले चलती हूँ रेसिपी के इंग्रेडिएंट्स की तरफ, जैसे कि मैं हमेशा करती हूँ। तो यहाँ पर गाइस मेरे बनानास लिए हैं। बनानास आपने उतने यूज़ करने हैं जितना मिल्क होता है। मैं हाफ़ लीटर मिल्क यूज़ कर रही हूँ, तो उसके हिसाब से ही मैं बनानास को लूँगी और उतने ही यूज़ करूँगी। देखिए कितने सेहतमंद से बनानास है, आपको भी यही ढूंढने हैं। <laughs> तो यहाँ पे शुगर लेनी है अपने फ्लेवर के हिसाब से। मैं यहाँ पे ले रही हूँ टू से थ्री टेबल स्पून शुगर, आप अपने टेस्ट के हिसाब से ले लीजिएगा। यहाँ पे आइस यूज़ होगी, ठंडी ठंडी मिल्क शेक हो तो और ही मज़ा आ जाता है उसे पीने का। यहाँ पे मिल्क मैं ले रही हूँ हाफ लीटर, ठीक है, ये आपके सामने है। तो ये है रेसिपी के इंग्रेडिएंट्स। तो चलते हैं आज की रेसिपी की तरकीब की तरफ। तो गाइस स्टेप नंबर वन है कि बनानास आपने ले लेने हैं और इसे छील लेना है आराम आराम से। मत कीजिएगा ये काम, जल्दी जल्दी कीजिएगा, क्योंकि जो जिनके लिए हम बना रहे होते हैं उनको ज़्यादा वेट करवाना अच्छा नहीं होता, ठीक है जी। हाफ हाफ से आपने काट लेने हैं, कोई मसला नहीं होता है। ब्लेंडर में बड़े आसानी से ये ब्लेंड हो जाते हैं और शेक जो है मज़ेदार सी रेडी हो जाती है, ठीक है जी। तो ये देखिए मैंने इसे दो दो हिस्सों में काट लिया है। तकरीबन मैं लूँगी फोर टू फाइव बनानास मैं ले ले रही ले रही हूँ। इसके अंदर बहुत सी कैलोरीज होती हैं। जो लोग कहते हैं कि हम मोटे होना चाहते हैं, हमें मोटापा चाहिए अपनी लाइफ में, तो वो बनाना शेक्स का इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा करें, क्योंकि बनाना शेक्स के अंदर बहुत सी कैलोरीज होती हैं और ये आपके वेट को बहुत जल्दी इंक्रीज़ करती हैं। बट एक यहाँ पर बट ये है कि अगर आपको बनाना शेक्स के ज़रिए अपना वेट इंक्रीज़ करना है तो बनाना शेक की क्वांटिटी भी इंक्रीज़ करनी है। डे में दो, एक दिन में दो से तीन मरतबा इसे पिएँ, इंशाअल्लाह ताला बस एक मंथ में आपका वज़न जो है टेन के जीस बढ़ ही जाएगा, ठीक है। ये तो शॉर्ट ही शॉर्ट ही है। अच्छा जी, यहाँ बनानास मैंने काट लिया है, इसे अब हम दूध के अंदर शामिल कर देंगे, ठीक है। ये दूध हमने ले लिया और इसके अंदर मैंने ये सारे बनानास डाल देने हैं। गाइस, मैं आप लोग ये पूछ रहते हैं कि आप हमें ब्लेंडर में शेक करते हुए नहीं दिखाती शेक, वो इसलिए नहीं दिखाती क्योंकि उसमें शोर बहुत होता है और मैं कहती हूँ कि आपको शोर नज़र ना ही आए तो अच्छा है। अच्छा जी, तो अब इसके अंदर मैं डालने जा रही हूँ चीनी, तकरीबन तीन थ्री टेबल स्पून मैंने चीनी इसके अंदर डाल दिया है। आइस हम अभी नहीं ऐड करेंगे, आइस हम बाद में भी ऐड कर सकते हैं, बीच में भी ऐड कर सकते हैं। तो दो से तीन टेबल जो क्यूब्स हैं वो मैं इसके अंदर डाल रही हूँ। One and two, two cubes मैंने इसके अंदर डाल दी हैं, आइस को डाल दिया है, ठीक है जी। सारी चीज़ें डल चुकी हैं। अब मैं इसे करूँगी शेक और आपके सामने ले आती हूँ ब्लेंड की हुई शेक्स, ठीक है। तो चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। गाइस, यहाँ पर मैंने जो है अपनी मिल्क शेक यानी banana milkshake को कर लिया है ब्लेंडर। आपको मैं दिखाती हूँ इसकी look, just check out the look, इतनी मज़े की लग रही है, दिल कर रहा है अभी पी लूँ, ठीक है जी। ये मैंने आपको लुक भी दिखा दिया है, मैंने इसे ब्लेंड कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, ग्लास के अंदर डालेंगे आइस क्यूब से, और अगर क्योंकि ताकि थोड़ी थोड़ी ठंडी ठंडी हो तो ज़्यादा अच्छी लगती है। आ, आप अपने टेस्ट के फेवर के हिसाब से डाल लीजिएगा। ठंडी ठंडी मिल्क शेक हो तो ज़्यादा ही मज़े की लगती है और मज़ा भी आता है उसे पीने के लिए और दिल के अंदर भी ठंडक सी पैदा हो जाती है। अच्छा जी गाइस, तो आप चलते हैं अपने प्यारे प्यारे ग्लासों में मिल्क शेक को ट्रांसफ़र करने। तो ये जा रहा है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, माशाअल्लाह माशाअल्लाह, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो ये हो गई है हमारी जो banana milkshake ग्लास के अंदर में डल गई है और आप देखिए कितनी प्यारी सी खूबसूरत सी इसकी लुक आई है guys, just check out the look. तो अब मैं इसे करती हूँ थोड़ा सा गार्निश और आपको दिखाती हूँ इसकी फाइनल लुक। चलते हैं फाइनल स्टेप की तरफ। तो फाइनली गाइस, मैंने अपनी banana milkshake को कर लिया है सेट और वेट, और आप देख सकते हैं कितनी खूबसूरत सी मज़ेदार सी इसकी लुक आई है। Just check the look of banana milkshake, और ये बहुत ही टेस्टी बहुत ही मज़ेदार सी बनी है और कितनी इजी और क्विक सी ये रेसिपी थी। मुझे होप है कि आपको मेरी आज की रेसिपी बहुत पसंद आई होगी। आप इसे ट्राई कीजिएगा, कमेंट सेक्शन के ज़रिए अपना फीडबैक देना मत भूलिएगा।
और गाइस प्लीज़ जाने से पहले एक बार फिर से आपसे कहूँगी please subscribe my channel, press the bell icon ताकि आपको मेरी वीडियो की हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे और आप मेरे चैनल के साथ इसी तरह अप टू डेट इंटरेक्ट करते रहें। तो ऑन this note मैं biyamalik अब आपसे लूँगी अलविदा। मैं मिलूँगी आपसे अपनी एक नई वीडियो में एक कुछ नई एक्साइटेड सी रेसिपीज़ के साथ। तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और मुझे अपनी दुआ में रखिएगा याद। टेक केयर, बाय बाय, अल्लाह हाफिज़ गाइस, बाय।